Hello guys, carpenter karnal में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज आपको दिखाने वाले हैं डबल बेड और ये hydraulic pump वाला बेड है और इसका साइज आपको बता देता हूँ। इसका साइज छः फुट और sva छः फुट का इसका गद्दा होगा, छः sva छः फुट का इसका गद्दा होगा। और ये हमने बना दिया इसका बेस और ये हमने बाहर निकाल दिया है, तीन इंची हमने ये बाहर निकाल दिया है, ये कोप दिखा दिया है और तीन इंची ऊपरली साइड से दिखाएंगे। और ये आपको दिखा देते हैं hydraulic pump कैसे उठाते हैं और कैसे इसको दबा देते हैं। बिल्कुल ये आसान उठता है और आसान ये दब जाता है, बिल्कुल आसान तरीका है इसका दबाने का। और ये हमारे 120 किलो वाट के सोकर हैं और ये जो हमारा पल्ला है ये छः फुट और sva छः फुट का पूरा पल्ला है और ये अंदर अंदर हमने चला दिया है। जो गद्दे का साइज होता है वो हमने sva छः फुट और छः फुट का रख दिया है और इससे बार बार हमने ये कोप बाहर निकाल दिया है और बॉर्डर दिखा दिया है इसका तीन इंची और चार इंची का बॉर्डर ऊपरली साइड दिखाया है। और ये सारा आपको दिखा देते हैं। ये डबल बेड है और ये अलग-अलग इसके दोनों पार्ट हैं और जो ऊपर का पल्ला होता है वो हमने सिंगल ही चला दिया है। और ये आपको दिखा देते हैं इसके अंदर हमने hydraulic pump की मशीन चला दी है और अभी आपको दिखाएंगे इसके अंदर सनमाइका कैसे लगाते हैं। सनमाइका पेस्ट करने का तरीका आपको दिखाएंगे। और नीचे की साइड हमने इसमें दो इंची के पावे लगा दिए हैं और ये हमारी सनमाइका है, अक्रेलिक सनमाइका है, टू कलर सनमाइका लगाएंगे इसके ऊपर। अभी आपको दिखाएंगे कैसे इसको सनमाइका को लगाते हैं। टीक वाली सनमाइका है और हाई ग्लोसी सनमाइका, दोनों सनमाइका हाई ग्लोस हैं। और ये आपको दिखा देते हैं, ये हमने इसका बॉर्डर बाहर निकाल दिया है ऊपरली साइड से। और ये बॉर्डर का आपको साइज बता देते हैं। ये बॉर्डर का साइज हमने इसका बनाया है, ऊपरली साइड से ये तीन इंची दिखेगा और साइड से ये चार इंची दिखेगा और तीन इंची हमने ये बाहर निकाल दिया है। और नीचे की साइड हमने नौ इंची हाफ डाउन दिखा दिया है और नीचे दो दो इंची के पावे लगा दिए हैं। और बक्से की हाइट जो हम आपको बताएंगे ये बारह इंची का स्टैंडर्ड साइज है। और ये आपको दिखा देते हैं, ये सनमाइका है, ये नीचे की साइड लगेगी जो हमारा नीचे नौ इंची का अंदर की साइड का बेस है और ऊपरली साइड का जो बेस है हमने बारह कोप निकाल लिया है, वो अलग कलर की सनमाइका होगी। ये नीचे की साइड की सनमाइका है, ये टीक वाली सनमाइका है, हाई ग्लो सनमाइका है, एक्रेलिक सनमाइका है। और ये आपको दिखा देते हैं, ये हमने डबल बेड दोनों खड़े कर लिए हैं। अभी आपको दिखाएंगे इसके ऊपर सनमाइका कैसे लगाते हैं और कैसे इसको पेस्ट कर देते हैं, अभी आपको दिखाएंगे। ये हमारी सनमाइका है, ये हमने उल्टी साइड से इसकी कटिंग कर ली है और ये हमने नौ नौ इंची के पीस काट लिए हैं और पचहत्तर इंची के लंबे हमने पीस काट लिए हैं। आप देख सकते हो हाई ग्लो सनमाइका है और अक्रेलिक सनमाइका है। अभी आपको दिखाएंगे, वीडियो में बने रहें, वीडियो को देखें पूरी, आपको पूरी वीडियो में पूरा बेड तैयार दिखाएंगे। प्लीज़ वीडियो में बने रहें और देखें आगे सनमाइका कैसे पेस्ट करते हैं। अक्रेलिक सनमाइका है, और हाई ग्लोस सनमाइका है। ये हमने नीचे की साइड के पीस तैयार कर लिए हैं और यहाँ पे कच्चे रख दिए हैं। अभी आपको दिखाएँगे इसको पेस्ट कैसे करते हैं और कैसे इसको लगाते हैं। ये हमने यहाँ पे इसके साइज़ के हिसाब से काट लिए हैं और यहीं पे हम इसको पीवीसी प्रोबॉन्ड से लगाएँगे। जो पीडीलाइट का प्रोबॉन्ड होता है उससे इसको लगाते हैं पीवीसी प्रोबॉन्ड। और ये आप देख सकते हो कितने इसके अंदर चमक है। इसके ऊपर अभी पलोतीन भी है और पलोतीन उतारेंगे तो ये बहुत ही अच्छी सुंदर सनमाइका लगेगी, एक्रेलिक सनमाइका। और अभी आपको दिखाएँगे कैसे कैसे इसको लगाते हैं। प्लीज़ वीडियो में बने रहें। ये हमने पहले अगले, अगली साइड के पीस तैयार कर लिए हैं। अगली साइड के पीस जो पैरों की साइड होते हैं, ये हमने उसके पीस तैयार कर लिए हैं और इसको फेविकोल को पेस्ट करने का तरीका आपको दिखा रहे हैं। पहले हम सनमाइका के ऊपर लगाते हैं, बारीक बारीक फेविकोल लगा लेते हैं और उसके बाद हम इस पर जो हमारा बोर्ड की टक्कर होती है, पौने इंची हमारा बोर्ड प्लाई है, वो इसको हम लगाते हैं। दोनों परत पे हम फेविकोल लगा लेते हैं, उसके बाद हम इसको पेस्ट कर देते हैं। ये आपको दिखा रहे हैं फेविकोल कैसे लगाते हैं। बारीक बारीक फेविकोल दोनों परत पे लगाएं, सनमाइका और बोर्ड की परत पे। ये हमने दोनों परत पे लगा के ये यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अभी आप दिखाएंगे इसके ऊपर टेप कैसे लगाते हैं। पेपर टेप पीडीलाइट की टेप होती है, इसको हम लगा देते हैं। ये आपको दिखा रहे हैं कैसे इसको चिपकाते हैं। पहले हमने दोनों परत पे फेविकोल लगा लिया और फिर यहाँ पे ये सनमाइका पेस्ट कर दी और उसके बाद इसमें पीडीलाइट की टेप लगा दी। ये आपको दिखा देते हैं, ये हमने दोनों साइड की इसके अंदर सनमाइका लगा दिया है। नीचे नीचे की जो सन, सनमाइका होती है हमारी अक्रेलिक सनमाइका, ये हमने पेस्ट कर दिया है और फेविकोल लगा के इसको पेस्ट कर दिया है। और नीचे की साइड आप देख सकते हो ये हमने इसके लगा दिए हैं पावे। और जो हमारे गद्दों का साइज है, आपको गद्दों का साइज आपको बता देता हूँ। जो गद्दा हमारा एक गद्दा होगा वो तीन फुट का होगा, छत्तीस इंच का होगा और उसकी लंबाई होगी पचहत्तर इंच की, sva 6 fut की। और ये आपको दिखा देते हैं पूरा बेड हमने तैयार कर दिया है। ऊपरली साइड हमने इसमें बिस्कुट कलर की सनमाइका अक्रेलिक लगाई है और नीचे की साइड हमने टीक लगाई है। और ये साइड में इसका ऊपर की साइड का हमारा पल्ला रखा हुआ है और ये हमने आपको दिखा दी। इसके अंदर हमने मशीन भी चला दी है और मशीन चलाने की वीडियो भी इसके अंदर हम डाल देंगे अगली वीडियो में, इससे या अगली वीडियो होगी कैसे इसको hydraulic pump को लगाते हैं। ये हमारा हो गया बेड फाइनल। और ये आप देख सकते हो ये हमारा फ्लैट, जैसे फ्लैट किचन होता है ऐसे ही फ्लैट ये हमने अपना बेड तैयार कर दिया है और इसके साथ में हमने स्टूल भी बनाए हैं। स्टूल हमने दो फुट के इसके स्टूल बनाए हैं और अठारह इंची गहरे स्टूल बना दिए हैं। और ये आपको दिखा देते हैं, ये हमारा बेड हो गया पूरा फाइनल तैयार। और अभी आपको दिखाएँगे ये बेड हमारा कैसे तैयार हो गया है। हमने शुरू में ही आपको दिखा दिया है ये बेड कैसे उठाते हैं और कैसे इसको चला देते हैं। ये हमने इसके दोनों साइड के स्टूल बना दिए हैं और ये पीछे की साइड भी हम इसकी अभी पाइलिंग करेंगे और गद्दी लगेगी, पीछे की साइड भी गद्दी होगी, पूरी कुशनिंग होगी इसके पीछे की साइड। अभी इसकी पिछली बैक हमने तैयार नहीं की है, जैसे हम इसकी पिछली बैक तैयार करेंगे आपको दिखाएंगे। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर लाइक करें और कमेंट करें। अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको।